प्रणाम, ग्रुषी चिन्तन चेनल मा सौस नेही जनोने मंगल मै कामना साथे प्रणाम आजनो विशय छे सुखी दामपत्य जीवन भारतिय संस्कृती मा ग्रुहस्त आस्रमने सौथी वधारे महत्व आप्पामा आविल छे विजा तरणे आस्रमोंनो आधार तेना परज रहेलो छे एक सत्गृहस्त श्रेष्ट वाल प्रस्ती बनी शके छे नईष्टिक भ्रमचारियो पन गृहस्त आस्रम माज तयार थाई छे जेनो गृहस्त आस्रम उत्तम होई तेनो सन्यास पन परिपक्व बने छे जीवनने चार आस्रमों मा वहजवामा आविल छे ते दरेक अवस्थामा धर्मयुक्त अर्थ अने कामनो सम्यक निर्वा करवो पडे छे तोज मुक्षनी प्राप्ति थाई छे दामपत्य जीवननो उद्देश सुक भोगवानो नकी तेमा भावी जीवनने वधारे स्रेष्ट बनावा माटे तैयारी करवानी होई छे एटलेज परंपुज्य गुरुदेवे गुरुहस्तास्रमने तपोवन कहयो छे तेमा सैयम तथा सेवानी साधना करवी पड़े छे गुरुहस्तास्रमनी सफ़तानो आधार स्रेष्ट अने पवित्र दामपत्य जीवन छे दामपत्य जीवन सनमार्ग गामी तथा कल्यानकारी बने ए माटे रुषियोये लक्की करिला सुत्रोनु पालन करवु जरुरी छे एक बिजा प्रत्य सनमान सहकार्नी भावना अने विश्वास ए दामपत्य जीवननी सफ़ताना मुख्य आधार छे गर्ना सप्योये एक बिजाने सनमान आपवू अने विश्वास राखवो खुब जरुरी छे व्यक्ती जेवी होये ते रुकमा तेनो स्विकार करवो पड़े छे दामपत्य जीवनमा जो सनमाननी भावना नो होय तो सहकार मेडवो बहु मुश्केल थई जाई छे एवी स्थितीमा गुरुहस्त जीवननी गाली डचका खावा लागे छे आना थी बच्वा माटे एक बिजाने समझवानो प्रयास करो परस्पर आत्मियता बर्यो व्यवहार करो तथा बिजा पासे वधारे पड़ती अपेक्षा न राखो एना थी एक बिजा साथेना सबंधो बगडे छे कलह, कलेश, तथा तनाव पेदा थाई एवी घटनाव वधे छे अने जीवन नरक जिवो बनी जाई छे आमा थी बहार नी कड़वा माटे इमानदारी पुर्वक पोतानों मुल्यानकन करो और पोतानी अंदर दोक्यों करो तो एना थी पोतानी भूलो तथा तुरुटियो समझाशे अने ए भूलोने सुधारी ने बीजा सब्व्योने पन सुधारवानी तक आपी ने उदारता तथा शहिश्णतानों अभ्याज करो जोई है एमाज समझदारी रहेली छे एक बीजानी नानी नानी बूलोने सहन्न करवाना कारणेज आपना सबंदो मा कड़वास पेदा थाई छे एवी स्थिती माँ दर्रोज कजिया कंका स्थता रहे छे केटलिकवार एउपन बने छे के कोई एक पक्ष मानसिक सम्तुलन कोई ब्यासे अने खुप कुस्ते थाई जाए दामपत्य जीवन माँ मोटे भागे आउँ बन्तु होई छे एवी स्थिती माँ बीजा पक्षे पोतानी उदारता बतावी जोईये पोते नमबा माँ नाना थाई जवातू नथी तेथी शान्त तथा मौन रहीने स्थितीने संबाडवानो प्रहेत न करो एक बीजानी आंतरिक बाबतों माँ खोटी दखल न करो गुरुहस्त जीवन मा पती पतनी बन्ने ना कारेक्षेत्रों जुदा जुदा होई छे पतनी ए पतीना कार्यों माथू न मारू जोईये अने पती ए पतनीना कार्यों मा डखल न करो जोईये बन्ने एक बीजानी भूलो जोवानो प्रहेत्न न करो जोईये जो कोई बाबत मां मत भेद होई तो साथे वेसिने तेने तूर करो एक भीजाना कारे मां मदत करो शान्ति थी वादची द्वारा मत भेदोनू निराकरन थई जाई छे पती पतनी बनने एक भीजाने समय आपको जोई है औने एक भीजाना दिलनी बात सामबढवी जोई है एना थी एक भीजाने समझवानों मौको मले छे औने मननों बोज हडवो थाई जाई छे एक भीजा प्रतिये खोटी शंका न राखवी जोई है औने गेर समझने दूर करवी जोई है एना थी सबंद मजबूत बने चे एक बिजानी नानी नानी बुलोने दर गुजर करवानी भावना वदे चे अने जीवन सुखी बने चे एक बिजा प्रत्य वधारे पड़तो मोह के आसकती राखवाना बगले पोताना कर्तवयो निष्टापुर्वक निभावा जोई है एना थी जीवन यात्रा सुखद बने दामपत्य जीवनने उत्तम पवित्र औने प्रेरना दायक बनावो जीवन यात्रामा बद्धा एकज ट्रेन मा बेठा चे अने एक बिजानो सहाथ 24 समय पूर्तोज छे कोई तमारी साथी क्यों व्यवहार करे छे ए जोयावगर तमे तमारा तरब थी स्रेष्ट तम व्यवहार करो कर्तवय पालन करो अने बनी शके एकली बिजाने मदत करीने यात्राने आनदमई बनाओ एना थी परिवार ना विजा बद्धा सब्वयो पर सारो प्रभाव बढ़ से नारीने रमणी न मानो तेने माताना नी जेम सन्मान आपो दामपत्य जीवनने सुख़द बनाबानो आ महत्वपूर्ण सुत्र छे दामपत्य जीवननी सरुवात्मा एक बिजा प्रत्य दैहिक आकर्षण होई एसा भाविच्छे परन्तु संतानना जन्मपछी तीमे दीमे ती आकर्षण ओछु थतु जाईचे अने भावनात्मक पक्ष महत्वणों बनी जाईचे सयमित तथा सदाचारपूर्ण जीवन जीवा थी आपनों गुरुहस्त जीवन तपोवन बनी जाईचे एना बदले जो नीती मर्यादाने नेवे मुकीने विशयासत जीवन जीवा मा आवे तो गुरुहस्त जीवन नश्ट थाई जाईचे आती गुरुहस्त मा सयमित जीवन जीवानों अभ्यास करवो जोईए आपने एक सद गुरुहस्त तरीके अनुकरणिया उदाहरन रजु करूँ जोईए संतान धाया पछी गुरुहस्तनी जवाबदारियों वदती जाये चे बाड़को माटे परिवातनी पहली पाटशारा होये चे बाड़को वडिलोना व्यवहार तथा आचरंथी जशीखे चे अने त्यामनू अनुकरण करे चे आथी बाड़को ना स्रेष्ट घरतर माटे माता पिताये पोताना आचरंणने स्रेष्ट अने दिव्या बनावू जोईे घरना बद्धा वडिलोये पवित्र अने अगनुकरणिया जीवन जीवू जोईे माता पिताए संतानोंने वार्षामा स्रेष्ट संस्कारों अप्वा जोईए पती पतनी पोताना आचरण मा सदगों नो जित्लो वजारे समावेश कर से एटलूज परिवारनों वातावरन उत्तम बंचे घरमा दर्रोज उपासना स्वार्ध्याय सत्सं वगेरे थवा जोईए एना थी मोट्टाओनों तो अध्यात्मिक विकास थसे औने तेनी साथे साथे बाड़कों मा पन स्रेष्ट संस्कारों नो सिंचन थसे परिवारमा बद्धाये सवार सांज एक साथे बेसीने सामुहिक आर्थी संध्यावंदन तथा उपासनानो नियम राखो जोईए एना थी परिवारना सभ्योमा अस्तिक्तानों विकास थसे औने घरनों वातावरन सात्विक पवित्र औने दिव्य बन शे एना परिणा में आपनों जीवन सुक तथा शांति थी भरपुर रहेशे गरना सभ्योये शालिंता, स्रम शीलता, नियमितता, सुव्यवस्था, सहियोग, सहकार, उदारता, सहिश्णता, स्वच्चता, सिष्टता, सज्जनता जिवा सदगुणों नो अभ्याज करवो जोई है मातापिता तथा विजा वडिलो जिटला सदगुणी तथा चरित्रवान हशे एकला जि तेमना संतानों स्रेष्ट तथा सु संसकारी बन शे आम दामपत्य जीवन वास्तवमा एक जीवन साधना चे गुरुहस्त जीवन ने स्रेष्ट बनावबू ते समाज अने संसक्रुतिनी बहु मोटी सेवा चे एना थी समाज सभ्य, शालिन तथा शक्ती शाली बन से अस्तू युक्शक्ती गायतरी नवेंबर 2021